आर्विंद केजरीवाल एक आदमी नहीं है। अर्विंद केजरीवाल एक विचार है। में डालोगे सेंकडों अर्विंद केजरीवाल खड़े हो जाएंगे इस देश के सम्मिधान को बचाने के लिए आप ऐसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री को गिरफतार करने की कोशिश करेंगे तो मुझे पूरा भरोसा है कि पूरी दिल्ली भर से लोग आएंगे दिल्ली के मूल चूल परिवर्तन किया है और इसी वज़े से मोदी जी को डर लगता है अर्विंद केजरीवाल से लेकिए यह बिल्कुल साफ है कि क्या हो रहा है यह दिख रहा है कि आज ही हाई कोट ने नोटिस दिया है एडिको के समंद्स क्यों ना क्वाश किये जाएं आज ही हाई अर्विंद केजरीवाल जी के घर के बाहर का दृश्य है आज पूरा भारतवर्ष उनके घर के बाहर जो हाई वोल्टेज ड्रामा हो रहा है उसे देख रहा है अगर मुझे एक वाक्य में कहना पड़े अर्विंद केजरीवाल के घर के बाहर क्या हो रहा है तो मैं कहूंग इस अलिब्रेशन ऑफ करॉप्शन जस्ने भष्टाचार मनाने की कोशिश आम आदमी पार्टी के नेता और आम आदमी पार्टी के कुछ मंत्री कर रहे हैं यह कोई पहला केस नहीं है बोए पेड बबूल का तो आम कहां से खाए करे घोटाला शराब का तो आराम कहां से पाए यह शराब के घोटाले का विशय है और कौन सी कोट तक शराब का घोटाला नहीं पहुचा है कौन सी ऐसी एजनसी है जिस एजनसी ने इस घोटाले की जाँच नहीं की है और कौन सा ऐसा दिल्ली वासी है कौन सा ऐसा हिंदुस्तानी है जो इस विशय के तत्थ से इस विशय केजरिवाल जी से आम आदमी पार्टी से सवाल पूछे जा रहे हैं सवाल नंबर एक अगर आपकी excise policy इतनी अच्छी थी जैसा की आप बता रहे थे तो आपने excise policy को क्यूं रद किया क्यूं उसे रद किया गया इसका जवाब आज तक नहीं मिला आपने cartelization शराब के पूरे तंत्र में कैसे आप लेके आ सकते थे आपकी खुद की excise department ने आपसे कहा था कि excise की policy उचित नहीं है शराब का कारोबार सरकार के हाथ में ही रहना चाहिए privatization नहीं होना चाहिए आपने उसे रद्दी के टोकरी में क्यों फेका खुद के सरकार के बड़े विभाग द्वारा दिया हुआ जो advice था उसे क्यों नहीं माना blacklisted company को आगे बढ़ा करके अपने यारों को अपने दोस्तों को ठेका देने का काम क्यों किया सबसे बड़ा प्रशन उठता है पहले 5 प्रतीशत कमीशन दिया जाता था आपने बढ़ा करके 12 प्रतीशत कमीशन किया और बैक डोर कमीशन जो 7 प्रतीशत की अधिक कमीशन थी वह आपने black money की रूप में receive किया क्या दिल्ली की जनता समझती नहीं है क्या हिंदुस्तान की जनता इन बारिकियों को जानती नहीं है विजे नायर कौन था आज recorded statement है statements है ED के पास CBI के पास उन तमाम जाज एजनसियों के पास जिन लोगों ने कई करोड रुपे किक बैक के रूप में receive किया और receive करके इसको कहां कहां ठीका नहीं लगाया किस बैग में इन्हें लेके गया गया ये सारे विशय आज पब्लिक डोमेन में है इन सारे विशयों की जाच हुई है 14 महीने से मनीश शिशोदिया इसी विशय में जेल के सलाखों के पीछे हैं कोई ऐसा कोट हिंदुस्तान में बाकी नहीं है जहां आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरिवाल जीने जाके जूट का पुलिंदा फैलानी की कोशिच नहीं की हो मगर उसके बावजूद किसी कोट से मनीश शिशोदिया को रिलीफ नहीं मिला संजै सिंग बड़े बड़े भाशन दे रहे थे जेल के अंदर हैं आज भी उन्हें रिलीफ नहीं मिला है तत्यों के आधार पर काम करती है कोट तत्यों के आधार पर काम करते हैं यह जो अरविंद केजडिवाल एक व्यक्ति नहीं है, वो एक आइडिया है, then I should say, he's a bad idea. अरविंद केजडिवाल एक बाइडिया है, the idea of corruption, the idea of minting money through a, I would say, through an excise policy, I mean this is unheard of. A CM, a CM who talks about education, money through a show, इनके education मंत्री थे, सिक्षा मंत्री थे, आपने विश्यो में कहीं सुना है, सिक्षा मंत्री शराब के घोटाले से पैसा मना रहा है, जो CM कहता है कि हम तो चांद में भी स्कूल खोल देंगे, वो शराब के पैसे से पैसे बना करके, शराब के ठेकेदारों से सराब के बड़े-बड़े माफियों से, डौन से पैसे की उगाई करता है, और करोडो करोड रुपेओं का चंदा लेता है, क्या यह विशयाज दिली से छुपा नहीं? तो स्वभाविक रूप से अगर इस प्रकार की कारेवाही घोटाले किये जाएंगे, तो कारेवाही हो ना, यह विशयाज दिली से छुपा नहीं?